क्या कुछ कहना जाएंगे फिर से जॉन अबराम को एक्शन अवताव में देखकर और फिर उनके साथ इस बाद को स्राड को यह और ने बलकि शर्वरी है लंबे अर्से से जो जॉन अबराम के फैंस हैं उनको उनकी फिल्मों का इंतजार था लीड रोल में है जॉन और फुल एक्शन फिल्म है जॉन इस फिल्म में एक मिलिटरी मैन एक सूलजर की भीमिका में होते हैं यह फिल्म वेदा जो एक वोमेन ओरेंटेट फिल्म है पूरी तरह से सरवरी की फिल्म है यह कहानी एक दलीत महिला की है यह कहानी एक दलीत महिला के साथ वे नाइंसाफी की है उसके परिभार के साथ वह नाइंसाफी की है फिल्म का झो मैसेज है यो छूत अचुत चला करता था हमारे समाज में हमारे देश में भले आज होगा लेकिन फूत अचुत के कारण उनके साथ किस त bissनाटता था इस सुन में दरिशहाया गया यह पूरी तरह से सरवरोPeople की फिल्म है यह मैं कहूंगा जिस प्रकार ट्रेलर में दिखाया गया था कि महाभारत के श्लोक से शुरुआत होता है अर्जुन का दिखाया गया बहुत कुछ चीजे से पॉइंट आउट की गई तो ऐसा कुछ आपको फील आया वैसा कुछ मुमेंट आया कि जिस प्रकार महा कि इसके अलावा महाभारत की कहानी और फिल्म वेदा की कहानी बिल्कुल अलग है फिल्म वेदा कहानी है एक दलीत महिला की जो अपने परिवार को अपने समाज को इंसाफ लाने के लिए जो जिस से शिदत से महनत करती हैं लड़ाई करती हैं जिसमें उनका पुरी तरह से स दिय्यक्षण बहुत ही बढ़िया यह फिल्म मैं कहूंगा के ट्रवक अब्सक्राइब उपर लेबल का एक्षिन है तेने किने कशी नहीं है कि हम तीन गंटा रही घंटा फिल्म देखने के बाद हमारे दिमाग में रह जाता है एक भी डालेक लेकिन फिल्म का जो संदेश है फिल्म का जो मैसेज बहुत ही स्ट्रॉंग है ओडियन्स को फिल्म को देखने के बाद उस मैसेज को घरूर याद रखेंगे सरवरी को इसके पहले मुझा में देखा सुपर हिट वी मुवी इस बार उनका परफॉमेंस के साथ है अगर मुझा की बात करो तो वहां पर उनको इतना अपोचनेटी नहीं थी वेदा कही ना कहीं यह पूरी तरह से सरवरी की फिल्म है सरवरी के कांदे पर है भले लीड रोल के लिए बहुत अच्छा मंच प्रदान किया गया है वेदा वेदा के बाद कहीं है कि सरवरी को लोग सीर्व देखना पसंद करेंगे वेदा में सरवरी ने बहुत ही अच्छा भी ने किया है अभीशेक बैनर जी ने जो अपना एक कारेक्टर डेलप करके रखाता उससे बि मुखा विलन के रूप में लोगों ने उनको पसंद किया मैं यह कह सकता हूं कि लोगों में आज समझ आ चुकी जो विलन है किवल पर्दे पर विलन है वह अपना अभीने पेश कर रहा है उन्होंने बहुत ही स्ट्रॉंग विलन की जो भूमीकाय निवाई है फिल्म के लास पर होगी कौन किसको बात देगा मैं कहुंगा कि तीन बड़ी वैसे तो काफे फिल्में रिलीज हो दी 15 अगस्ट के मौके पर तीन बड़ी फिल्में रिलीज हो रही है खेल खेल में वेदा और स्ट्री टू यह अभीशेक की कहीना की एक इमतेहान है मुझे लगता है कि दो आर बीशेक कर आर है तीन यह ज लगता है जौन अप्राइम उड़ी विन अच्टान मौके लिए स्टार्विव बातोर लिए अटू इन ले खेली खेल अच्टान मैं कर दो ओपके लिए लिए उपके लिए जाए लिए अधर को श्की कि मैं एक्टान फिल्सें इन दिसीज ह सामने आई है जॉन अब्राम शर्वरी तो आपको वो केमिस्ट्री कैसी लगी शर्वरी नहीं जॉन आपको केमिस्ट्री कुछ नहीं है इस तमन्ना और उनके साथ पैरिंग था और इनका तो मतलब वो अब आपको कोच और स्टूडन का रिलेशन्शिप जैसे बताया है बिकस फिर प्राइब करें तो मैं तो बिलकुल भी डिसग्री करूं का इस बात पर और मेरे हिसाब से फिल्म वस जान वस आप मेरे हिसाब से इस एक्षिन, इस इस इस्ट्रियोनिक्स, इस फिसिकलिटी वस वा बवशिए इस फिल्म तो पहले फ्रेम से लेकि आखरी फ्रेम तक वही वो थे हलां कि शर्वरी की के नाम की ओपर फिल्म का नाम रखा गया है और उस पे कभी कोई बात हुआ नहीं है यह नहीं दोंक्छेन प्हतिसिकSnत yayुए-प्टिस के विर्षतस राइ्ट की बाद करें तो अध्तिकम कैसा भाल्यश से रहे को सनगे। अभां जादा खिशा बितना बहूति सा०र किल organizates चंट मैंसरों कि इस बाद में में राजयस्थान बाहेंग मेरें ख यह नहीं प्राइब पर मिल्सलेड अच्पी आप ऑग्या विश्म थे लिघ्याभांट विए डिल्सेश प्लाइब पर में विए प्राइब ने खिल्याए थारATA मिन अगरे लेहा फिंगा भाट कर लिए आप लिन पनापूर ST कर अभिएंग पते लोषी सीरहन मeti कि वोडे आप ल समय का ल in a very special role and John is there. So, the artists he had, were quite good artists. But whoever the screenplay is, I think the song, why that Mouniroy song was even, it was seriously injected in the film for some reason, maybe to make it appealing to the masses, but again, it was only made for the 54-4 audience, that whole song. So, I don't really feel why it will be because it's a lot of effort to get through it. It wasn't something which I really liked, तो फिल्म में अगर गाने नहीं होते हैं, जिस तरह से जा रहा था, उस तरह से चला जाता था, तो I don't think कि कोई प्रॉब्लम होती, जो तीसरी बात है वो यह है कि बहुत सारे जगे पे, जैसे for instance, the action director, I don't really think that he really paid much attention to the screen for that matter, एक सीन में पुरा जो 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 गाड़ी है पलट जा रही है, गाड़ी के अंदर 3-4 जन है, उसमें दिखा ही नहीं दे रहे है कि 3-4 जन है, तो पुरा पलट रही है, और फिर बाद में नेक्स शॉट में दिखा रहे है कि गाड़ी में 3-4 जन बैटे हुए है, so all these things are there, all of these things need to be taken care of when you're making the film, उसमें दिखा है नहीं किया गया, कि एक साथ तीन में रही है, पुरा जन है नहीं किया गया रही है, तो आपको क्या अगत है, कौन सब साथा है? यह तु पता नहीं है, वेदा में वानमायनामी है, जन है, तो 3-2 is a film which was very popular with the mass, previously the last film, the first 3-2 installment, and I'm sure that excitement is again there, because again Tamanna is there in a song which I personally like I love that song Aajki Raat that was a one that's a lovely song and that is definitely going to be a crowd puller but jaha tak action ka sawal is serious action ka sawal John is really did is I mean he's massive in this film and he's done really good do I know about a five stars only because of John I'm not a John Abram fan only John and John action yeah is a star in excess kya kuch kena chaeengi kaisa laga baut achi lagui film me joh tamanna bhaatiya ka kaam hai baut thoda tha hai lakin woi baut baut achi lagui hai un dho no ka pair bhoat acha lagta hai I hope ki aage wudon o ek-thart or continue kare Sharwari ne to bilkul chauka diya utne apne make up pe dhyaan nahi diya aapne joh body hai figure us ka itna acha hai utne us pe dhyaan nahi diya aitha lag raha tha ki sach me jyise koi teenager hamarai sámenne khadhi hai aur fighter teenager to Sharwari ka ka kaam baut acha tha aur sabse zara chok aya jinka nomination ho na chahiye best villain ka woh hai abhishek bennar ji kachap ka kaam kiya itna chota sa ladka jitko humne comedy me hi ab tak dhekha hai three one three two me bhi vete hi hai bheediya me bhi lallu sa bana hai us mei itna bada bhan gaya ho ki usnei ashish vidyathi ko bhi piche chodh diya to mujhe hi ye lagta hai ki usnei bhoot acha acting ki aur baki loogunne bhi acting ab nikila adwani ho jinnohne batla house bana hai to unse hai yehi expectation ti ki karvayenge to bhoot acha kama karvayenge lekin jahan tak film ki baat hai to film mei thoday sa loophole bhi hai mujhe yeh kehna chahiye ki joh screen play hai usmei thoday sa jhol jala hai agar usko thik kar lietai jashe end mei woh puchti hai aur judge mei se eek aurat khađi hoke bholti hai joh judge thi lady judge ki mein aapka case lardo ghi yeh nahi hoota hai ho bench day karthi hai unko number diya jata hai usmei unko joh bhi judge mile judge ko woh karna hi pardata hai aisa nahi hai ki judge apni duty se bol de manakar de ki mein ye case nahi lardo ga agar aisa case ho to humare yaa pe bhoot tari criminals hai woh log unko apna case lardo nahi na dhe judgement woh bhali kuch bhi kar sakti hai uska adhikar hunne hai lekin woh manah nahi kar sakti hai ki mein aapka case nahi lardo ga thodi bhoot joh cinematic liberties hai unko agar chhoď diya jai toh chabardust action hai action ko thudha kam kiya jata usmei bar bar agar villain pakar gai toh villain ko yeh loog nahi maar raha yeh loog pakarai gai toh villain nahi maar raha toh yeh joh hota hai or chasing ke joh thudha bhoot lambe kar diya uski jagah content ko thudha aur bada diya jata toh yeh jahe achi film bhoot bada yaa bhoot bada yaa direction iska editing bhoot achi hai aur sath me cinematography achi hai background score dhekye action filmo ka loud hi hota hai toh background score ko hum bol sakti hai ki nahi nahi bhoot loud tha but baqi film bhoot achi hai even agar bahad kiya jaya kal abishaeh panduji ke перв i outra move olyay ingeo ingeo sath fit see sath 3 2 ko maat deena thoda mushkil lag ra hai kyunki it film ka inthitar poorhay bhara ko tha kaafi dinon ke ba had ha raha hai aur supernatural hai toh tab q jaya na hai ki AAKASH RADAHAPOOR hai korn поговор מש receive ". लेकिन बाकी थब में अच्छी है, खेल खेल में बहुत कॉमेडी थी और बिलकुल नो एंट्री की याद देला दी तो ऐसा ही बस कहते हैं पांच में इसे किता चाहँ है? पांच में इसे मैं इसे तीन से सदे तीन के बीच में देना जाओ क्या कुछ कहना चाहेंगे फिर से जॉन अब रहाफ को एक्शन अवतार में ते कुछ है रहा है? मैं देब बोलना चाहता हूँ कि यह बहुत अच्छी मूवी है काफी लोंग टाइम बाद पठान के बाद अभी जॉन सर को देखने का मुका मिला है हम लोगों को तो हम लोग ने देखा है कि जॉन सर की मूवी फाइटिंग मूवी है वो फाइटिंग सीन बहुत ही अच्छे रहते हैं मूवी में जोन सर की वन साइटिड वो अपनी मूवी को लेके जलते आगे तक लास तक लेके गए तो शिरवरी का भी बहुत ही अच्छा गाम है सभी का अच्छा काम लगा है मुझे मूझे में काफी अच्छा लगा कुछ अलग देखने को मिला और अभिशेक जी तो कॉमेडिन एक्टर है उनका कि ये विलन कवले अफ्तार में अलग ही वो लगा है कि बहुत है अच्छा लगा है उस लुक में मुझे उनको देखके हुए अच्छे खराए का ये ये वहरे लिए इक बात करने-द पर मेंहरें इच्छा आपको जों ड्यालोग कि बात पर्रेती तो तो ब Nolan जों कि में्हरे हुटाय नि एक मुझे लगना नहीं आता है मुझे जन्ग लड़ नहीं कि बहुत है और भी काफी सारे डाईलोग से कि डायलोग अच्छे थे को यहसा वह नहीं था पांच में से पांच में से पांच रेटिंग देने चाहता हूं जी जी बहुत अच्छी मोवी लगी है मुझे तो